त्रिभुज या त्रिकोन कई मायनों में इस अस्तित में एक मौलिक आकार है सबसे एकी कृत स्वरूप एक त्रिभुज का है कॉंक्रीट और स्टील और इस तरह की सभी चीजों के आने से पहले मेरे खयाल से खासकर अमेरिका में किसी भी घर में आज भी त्रिकोनी चट है, है ना? भारत में हम सपाट चटें बनाने लगे हैं क्योंकि हम कॉंक्रीट की चटों का इस्तिमाल करते हैं और भारत के मौसम के लिए एक सपाट चट ठीक है तो यहां आज भी लगबग हर घर की चट्रिकोनी है त्रिबुची क्यों? त्रिबुची क्यों? क्योंकि न्यून्तम सामगरी के साथ अधिक्तम मजबूती केवल एक त्रिबुच के लिए होती है अगर आपको उसी मजबूती वाला कोई दूसरा आकार बनाना है तो हमेशा दुनिया में कहीं भी लकडी के दो डंडे लेकर और धर्ती को आधार की तरह इस्तिमाल करके घर बनाये जाते थे तो ये बस उन घरों की बात नहीं है जो आप बनाते हैं यहां तक कि दिव्य हाथ ने यहां तक कि स्रिष्टा के हाथ ने भी आपके भीतरी और बाहरी बुन्यादी स्वरूप के निर्मान के लिए एक त्रिभुच को चुना अगर आप किसी आणविक संरचना को देखें तो ये कई मायनों में त्रिभुचों का एक जटल सा योजन होता है इसी तरह अगर आप मानव शरीर को एक अलग स्थर पर देखते हैं तो आप देखेंगे कि उसमें उर्जा शरीर जैसी एक चीज होती है उर्जा एक खास तरीके से शरीर में गतिशील होती है और कारे करती है योग में इस बारे में एक पूरी समझ मौजूद है और आपके पूरे सिस्टम में उर्जा कैसे कारे करती है इसे अनुभव करने का एक खास तरीका है अगर आप इसे जागरुकता के साथ देखते हैं अगर आप देखते हैं कि आपके सिस्टम का निर्मान किसी तरीके से हुआ है तो आप देखेंगे कि आपके शरीर का सबसे बुन्यादी स्वरूप एक त्रिभुज का है सभी नाडियां त्रिभुज के रूप में मिलती है जिसे हम चक्र कहते हैं वो वास्तव में त्रिभुज है नाडियां हमेशा त्रिभुज के रूप में मिलती है हम उन्हें चक्र कहते हैं क्योंकि वो गतिशीलता का प्रतीक है तो एक गोल चक्र के अंदर वो नारंगी त्रिभुज आगना चक्र है जो आत्मग्यान और ग्यान और जानने और बोध का चक्र है क्योंकि योग बोध पाने का विज्ञान है योग चरम बोध का विज्ञान है तो ईशायोग चरम बोध के प्रतीक एक चक्र में नारंगी त्रिभुच का इस्तिमाल करता है और अगर आपने यंत्र देखे हो तो दक्षन भारत में बहुत से यंत्र हैं क्या आपने देखे हैं? श्री चक्र और उस तरह की चीजें? यंत्र का मतलब है एक उर्जा रूप अगर आप कुछ विशेश रूपों का निर्मान करते हैं तो उनमें कुछ खास उर्जा होती है वो कुछ खास मात्रा में उर्जा धारन कर सकते हैं सभी यंत्र हमेशा त्रिभुच से बनाए जाते हैं वो त्रिभुजों की जटल सन रचनाय होते हैं क्योंकि आपके शरीर की उर्जा प्रणाली इस तरह से बनी है कई मायनों में अस्तित्व के मूलभूत पहलू इसी तरह से बने है इसलिए त्रिभुज है कर दो अस्तित्ती है